वेल हेलो, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, राम राम, क्या हाल चाल मेरे भाई लोग। तो यार गाइस आज इस वीडियो में मैं रिएक्शन करने जा रहा हूँ इमाम हसन अलैहिस्सलाम documentary by Meherban Ali in Urdu. And yes, मुझे ज़्यादा कुछ पता नहीं है इमाम हसन अलैहिस्सलाम के बारे में, जैसे इतना पता है कि वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के भाई थे एंड आज के दिन ही उनकी शहादत हुई थी, तो आज शहादत का दिन है इमाम हसन अलैहिस्सलाम का। That's why मैं इस वीडियो पर रिएक्शन कर रहा हूँ, because बहुत लोगों ने कहा कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम से रिलेटेड वीडियो पर रिएक्शन करिए, या तो नोहे पे करिए या फिर डॉक्यूमेंट्री पे करिए या फिर मजलिस, किसने मुझे कहा था, बट वही हो गया, मजलिस में थोड़ा टाइम लग जाएगा because मेरे पास टाइम नहीं है एंड एग्जाम चल रहे हैं एंड थोड़ी सी तबीयत भी ख़राब है, वॉइस वगैरह थोड़ी सी तुम्हें बैठी बैठी लग रही होंगी। That's why मैंने कहा जल्दी जल्दी अगर कुछ होगा तो करेंगे because अभी थोड़ी देर में एग्ज़ाम है। That's why मैं डॉक्यूमेंट्री पर रिएक्शन करना और थोड़ा टाइम मिला तो मैं नोहे पे भी कर दूंगा बहुत जल्दी, ठीक है, एक नोहा ले लेंगे अपन। So without any wasting time start करेंगे रिएक्शन वीडियो को। So let's go and check out.
अल्लाह के हबीब ने फरमाया कि मैं अज्र रिसालत कुछ नहीं मांगता सिवाय इसके कि मेरी आल से मोहब्बत करो, मवद्दत करो। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिही वसल्लम की रहलत के बाद ज़माना बदल गया, मदीना बदल गया, वो मदीने वाले लोग बदल गए। पंद्रह रमज़ान तीन हिजरी बा मुताबिक फर्स्ट मार्च 625 ईस्वी अल्लाह पाक ने अपने हबीब को पहला नवासा अता कर दिया, जिसको अल्लाह के हबीब ने अपनी गोद में लेके हसन के नाम से नवाज दिया। और आज तक उस सिब्त रसूल जन्नत के जवानों के सरदार को हसन इब्ने अली के नाम से याद किया जाता है। तारीख ने लिखा इमाम हसन अलैहिस्सलाम से आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिही वसल्लम बहुत प्यार किया करते थे, अपने कंधों पे सवार किया करते थे। जब भी इमाम हसन की आंख खुलती वो फौरन अपने नाना रसूल अल्लाह की गोद में आके बैठ जाते। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिही वसल्लम ज़माने को बताते थे कि ये मेरा नवासा मुझसे बहुत प्यार करता है और मैं इससे। याद रखना, जो इस हसन को दोस्त रखेगा उसने मुझ मोहम्मद से दोस्ती कर ली, और जिसने मुझ मोहम्मद से दोस्ती कर ली उसने अल्लाह से दोस्ती कर ली। आप अक्सर इमाम हसन का चेहरा मुबारक चूमा करते थे। इमाम हसन अलैहिस्सलाम को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिही वसल्लम की इतनी आदत हो गई कि आप रसूल अल्लाह के बगैर सोया नहीं करते थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वआलिही वसल्लम अपने बाजुओं पे या अपने सीने पे इमाम हसन को सुलाया करते और बहुत प्यार किया करते। अभी बचपना गुजर ही रहा था कि आपकी उम्र मुबारक सात साल पाँच माह और सोलह दिन की हो गई। सन ग्यारह हिजरी आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिही वसल्लम ने इमाम अली की गोद में सर रख के फरमाया, ऐ अली, मेरे बाद मेरी उम्मत तुझ पे सितम ढाएगी, लेकिन तुम सब्र करना। जहाँ दुनियादार दुनिया इख्तियार कर ले तो तुम दीन इख्तियार किए रहना। और आप सल्लल्लाहु अलैहि अलैहि वसल्लम दारुल फना से दारुल बका की तरफ कूच कर गए। रसूल अल्लाह की रहलत के बाद जिस मदीने में आले मोहम्मद का बहुत एहतराम हुआ करता था, वो लोग धीरे धीरे इस तरह से बदल गए जैसे वो आले मोहम्मद को पहचानते तक ना हो। एक मर्तबा इमाम हसन देख रहे थे कि घर में इमाम अली आए तो आपकी वालदा ज़ारो कतार रोकर इमाम अली को सलाम करती है। जैसे ही सलाम करती है तो इमाम अली कहते हैं, फातिमा रो क्यों रही हो? बीबी फातिमा ज़हरा फरमाती हैं, या अली, आज मैंने फ़िज़ा से सुना कि मदीने के लोग आपको सलाम तक नहीं करते, तो मैं बिनते रसूल अल्लाह आपको सलाम करती हूँ। बस ये कहना था तो इमाम अली भी ज़ारो कतार रोने लगे और रो के फरमाया, ऐ बिनते रसूल अल्लाह, गुर्बत ये नहीं कि लोग मुझे सलाम नहीं करते, बल्कि गुर्बत तो ये है कि मैं अली अगर किसी को सलाम करता हूँ तो लोग मुझ अली को सलाम का जवाब तक नहीं देते। इमाम हसन इन तमाम बातों को सुनते थे और तन्हाई में अपने नाना को याद किया करते थे और ज़ारो कतार रोते थे। बस बीबी फातिमा ज़हरा का घर जला, आपकी वालदा का पहलू शिकस्ता हुआ, आपका भाई मोहसिन शहीद हो गया। आपने उन तमाम मनाजिर को देखा। जब आपकी उम्र मुबारक सात साल आठ माह अठारह दिन की हुई तो तीन जमातुल सानी ग्यारह हिजरी को आपकी वालदा बिनते रसूल अल्लाह आपको छोड़कर आपके नाना रसूल अल्लाह से जाके मिली। आपकी वालदा और आपके नाना के गम ने आपको बहुत अकेला कर दिया और यूं देखते देखते आप ज़माना बुलूगियत तक आ पहुँचे। आपका अंदाज़ गुफ्तगू और आपका चेहरा मुबारक हूबहू रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिही वसल्लम से मिला करता था और आपकी सखावत का ये आलम था कि खुद भूखे रहकर गरीब और मसाकीन का पेट भरा करते थे। इमाम अली अलैहिस्सलाम उन दिनों अक्सर करके मदीने से बाहर रहते थे और जहाँ जहाँ पानी नहीं होता था वहाँ पे पानी के कुएं खोदा करते थे ताकि लोग मीठे पानी से सैराब हो सकें। बिल आखिर जब अरब में जुल्म व सितम बढ़ता रहा, यहाँ तक कि हुकूक अल्लाह पामाल हो गए, तो बस तो एक तरफ माल दुनिया, झूठ, बादशाहत थी, तो दूसरी तरफ दीन, तसव्वुफ और शराफत थी। बिल आखिर जब जालिम हुक्मरान अपने मकसद में कामयाब ना हुए तो इमाम अली अलैहिस्सलाम को कत्ल करने की साजिश रची और मस्जिद कूफा में उन्नीस रमज़ान चालीस हिजरी को सजदे की हालत में आप पे हमला कर दिया और फुस्तो बे रब्बिल काबा की आवाज से जमाना गूंज उठा। इमाम अली को ज़रबत लगी। उस वक्त आप रोज़े में थे। लोग इमाम अली को संभालने लगे तो इमाम अली ने फौरन अपने बड़े बेटे हसन से कहा, हसन पहले नमाज ख़त्म कराओ, उसके बाद मुझे अपने घर ले चलो। इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने नमाज ख़त्म करके अपने बाबा अली इब्ने अबी तालिब को घर लेके आए। आप बिस्तर शहादत पे थे और अपने बेटे हसन इब्ने अली से फरमाते हैं, ऐ हसन याद रखना, मेरे बाद तेरे नाना की उम्मत तेरे सामने तेरे बाबा को गालियां देगी, तुझे गालियां देगी, लेकिन ए हसन तुम सब्र करना। और अल्लाह पाक अपनी पाक किताब कुरान में फरमाता है, जब भी दुश्मन सुलह के लिए हाथ बढ़ाए तो सुलह करना, कि इस्लाम अमन का नाम है। अपने नाना की सुलह हुदैबिया को याद रखना, जहाँ तक हो सके अमन को फैलाते रहना। बस इमाम अली अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद आप पे जुल्म के वो पहाड़ गिर गए कि आपको ज़माना आज भी तन्हा तरीन सरदार के नाम से याद करता है। रसूल अल्लाह ने फरमाया था कि मेरी उम्मत का सबसे बड़ा फितना माल है, दौलत है। बस जालिम हुक्मरानों ने इस सदा को बुलंद किया कि जो हसन को कत्ल करेगा उसे हम अशरफियों से नवाज देंगे। हर कोई इमाम हसन के कत्ल के ख्वाब देखने लगा और ये चाहता रहा कि मैं हसन को कत्ल करूं ताकि इनाम मुझे मिले। इमाम हसन अलैहिस्सलाम तन्हा रह गए, यहाँ तक कि बाज़ मर्तबा आपको कत्ल करने की साजिश रची गई। लोग सरेआम आपकी तौहीन किया करते थे, आपके बाबा को गालियां दिया करते थे। यहाँ तक कि मस्जिद नबवी में जुम्मे के खुतबे के दौरान इमाम हसन और इमाम अली को गालियां देते, लेकिन आप किसी से कुछ ना कहते, सब्र करते। जब दिल हद से ज़्यादा भर आता तो आप पैदल खाना काबा की तरफ चले जाते और गिलाफ काबा को पकड़ कर कहते, ऐ अल्लाह याद रखना, तेरे हबीब की उम्मत ने, मेरे नाना की उम्मत ने मुझ पे वो सितम ढाए हैं जो अगर काली रातों पर गिरते तो काली रातें सफ़ेद हो जाती, और अगर सफ़ेद दिनों पे गिरते तो सफ़ेद दिन काली रातों में तब्दील हो जाते। जिस अली ने हर दम इस्लाम को बुलंद किया, आज लोग उसी अली की तौहीन करते हैं। ऐ अल्लाह, मुझे उस दिन का इंतज़ार है जब तू हिसाब लेगा। बस अपने आंसुओं को गिलाफ काबा से पोंछ कर मदीने वापस आ जाते। बस 28 safar 50 हिजरी को एक ऐसा जहर आपको दिया गया जिसका अगर एक कतरा किसी तालाब में गिर जाता तो उस तालाब की सारी मछलियां मर जाती। जैसे ही वो जहर पानी में मिलाकर आपको दिया गया, आपने वो पानी नोश फरमाया, आपके जिगर के टुकड़े आपके मुंह से ज़मीन पे गिरने लगे। घर में कोहराम मच गया और आपने अपने भाई हुसैन को बुलाकर वसीयत कर दी कि हुसैन, मुझे अपने नाना के पहलू में तदफीन करना, लेकिन अगर वक्त के हाकिम मेरे नाना का पहलू ना दे तो मुझे मेरी माँ के कदमों में तदफीन कर देना। बस इमाम हसन अलैहिस्सलाम के मुबारक जिस्म को गुस्ल देकर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े की तरफ ले जाया गया। जनाजा थोड़ा ही आगे बढ़ा, इतने में सिपाही आ गए और कहने लगे कि इस अली के बेटे को हम रसूल अल्लाह के पहलू में तदफीन नहीं होने देंगे। लोगों ने कहा, क्या भूल गए हो, ये वो हसन है जो जन्नत के जवानों का सरदार है। हर पल हर लम्हे रसूल अल्लाह अपने कंधों पे सवार किया करते थे, क्या तुम उस हसन के लिए ही कह रहे हो? बस इतनी देर में तीरों की बारिश हुई, तीरों की बरसात में इमाम हसन का मुबारक जनाजा गिर गया। इतने में जनाब अब्बास ने तलवार नियाम से निकाली। इमाम हुसैन ने कहा, अब्बास ठहरो, सब्र करो। मेरे भाई हसन ने कहा, अगर मुझे मेरे नाना का पहलू ना मिले तो जंग ना करना, बस मेरे जिस्म को मेरी माँ के कदमों में तदफीन कर देना। चलो जन्नतुल बकिया की तरफ। बस इमाम हसन की मुबारक जनाजे को जन्नतुल बकिया में तदफीन कर दिया गया। ये वाकया 28 safar 50 हिजरी को पेश आया। सलाम हो उस गरीब नवासे पर जिसको अपने नाना का पहलू तक नसीब ना हुआ, नसीब ना हुआ, नसीब ना हुआ।
एक बात तो कहूँगा, इनकी जो फैमिली थी अहले बैत फैमिली जिसे कहते हैं, पूरे मेंबर्स जितने भी लोग थे सबके साथ बहुत बुरा हुआ है, बहुत बुरा है, सबको धोखे से मारा गया है। किसी को मतलब किसी के साथ ऐसा नहीं हुआ कि यार कि जंग मैदान में आके लड़ाई करेगी, नहीं यार नहीं, बहुत सिंपल सी बात है, बहुत धोखेबाजी करी गई है यजीदी फ़ौज के द्वारा, पीछे से हमले करे गए, जहर दे के मारे गए। इमाम हाँ, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तो बहुत सिंपल सी बात है, उनकी तो कुर्बानी होनी ही थी बिकॉज इस्लाम को ज़िंदा रखना था। एंड कह सकते हैं ये सब सिर्फ इस्लाम को ज़िंदा रखने के लिए, जितने भी ये लोग हैं ना, आज यजीदी का नाम, यजीद का नाम बिल्कुल नहीं हो रहा, आज इमाम हसन अलैहिस्सलाम का नाम हो रहा है, इमाम हसन अलैहिस्सलाम का नाम हो रहा है, मौला अली अलैहिस्सलाम के नाम हो रहे हैं, उनके नारे लग रहे हैं। बहुत सिंपल सी बात है, बहुत सिंपल सी बात। ये इनका काम स्टार्टिंग से यही रहा है। इमाम जो होते हैं या फिर रसूल अल्लाह जिसे कहते हैं, रसूल अल्लाह, प्रॉफेट मोहम्मद पीस अपॉन हिम, जो स्टार्टिंग से उनने भी वही काम करा है कि जो इस्लाम जो होता है, जो इस्लाम की नींव थी ना, वो स्टार्टिंग से मजबूत रखने की कोशिश करी गई है। एंड एक मेन मकसद वही है यार कि इस्लाम की चीज़ें, इस्लाम को हमेशा मजबूती दी जाए, उसकी नींव को स्टार्टिंग से ही। बट तुमने गौर करा होगा जब उनकी मृत्यु हो जाती है, अब मुझे तो नहीं पता कैसी मृत्यु हुई कि <clears throat> सिंपल सी मतलब जो एक आम इंसान की मृत्यु होती है उस प्रकार से हुई या फिर उनके साथ भी कुछ बुरा हुआ, मुझे नहीं पता होता। लेकिन उसके उनके जाने के बाद, हज़रत मोहम्मद पीस अपॉन हिम के जाने के बाद तुमने देखा होगा उनके फैमिली के साथ बहुत बहुत बुरा सलूक करा गया। जो मौला अली अलैहिस्सलाम थे, कोई ना उनको सलाम भी नहीं करता था, बात बहुत दूर की बात है। तो कह सकते हैं यजीदी फ़ौज जो बहुत एक गलत लोग, जो बहुत एक आ, <clears throat> गलत चीज़ फैला रहे थे सोसाइटी में उस वक्त, अगर लोग जो अच्छा चीज़ कर रहे हो तो बहुत सिंपल सी बात है, सपोर्ट करना चाहिए था, बट या उस वक्त नहीं करा गया, मुझे पता है उस वक्त नहीं करा गया, लेकिन जो एक कुर्बानी होती है ना, एंड इस्लाम में कुर्बानी देकर उस चीज़ को जीवित रखा गया। दैट्स वाई मैं कह रहा हूँ कि ये सब कुर्बानी ज़ाया बिल्कुल नहीं गया। आजकल नाम उन्हीं का हो रहा है, यजीद का नाम कहीं नहीं हो रहा है। एंड या एक चीज़ तो कहना पड़ा है कि बहुत धोखेबाजी हुई इनके साथ में, इनके फैमिली के साथ में, अहले बैत के फैमिली के साथ में। तो यार दैट्स इट, बहुत अच्छा वीडियो था, बहुत ज़बरदस्त वीडियो था मेहरबान अली की वीडियो। तो या दैट्स इट, मुझे बहुत कुछ समझ में आ गया इमाम हसन अलैहिस्सलाम के बारे में, डॉक्यूमेंट्री इन उर्दू। तो या दैट्स इट, आप देखते हैं वीडियो कब आएगा पता नहीं, बिकॉज बहुत प्रॉब्लम हो रही है यहाँ पे एग्ज़ाम में, एप्लीकेशन नहीं खुल रहे एग्ज़ाम देते वक्त, पता नहीं क्या सीन है। तो यार दैट्स इट, नेक्स्ट वीडियो में मिलता है। होप तुमको वीडियो पसंद आएगा, पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें एंड नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Bye bye.